जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है चैनल में और एक ईओडी एनालिसिस वीडियो में। तो दोस्तों बैंक निफ्टी में आज क्या हुआ ये एनालाइज करने की कोशिश करते हैं। जो आज हुआ उसके बेसिस पर बैंक निफ्टी में कल क्या हो सकता है वो देखते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ चीजें दिखाना चाहता हूं। सो, कल के वीडियो में दोस्तों मैंने एक चीज बोली थी, मैं वहां से स्टार्ट करता हूं। ये दोस्तों कल का वीडियो और इसमें मैंने इस मोमेंट पर एक चीज बोली थी और वो चीज मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। क्लॉक जो है ना मार्केट की इंटरनल क्लॉक सिस्टम, वो इतनी पावरफुल होती है कि एक तरह से मार्केट की एक्टिविटी को गवर्न करती है। If there is anything that is called leading indicator, वो दोस्तों मार्केट की इंटरनल क्लॉक है। और क्लॉक क्या बोल रही है कि पहली बात तो मार्केट अगर बेरिश होता है कंटिन्यू कर सकता है, मतलब अगर कल मार्केट नीचे खुलता है कंटिन्यू नीचे की तरफ कर सकता है, और अगर गलती से मार्केट ऊपर की तरफ खुल गया तो वापस पलट के नीचे की तरफ आना चाहिए। ऑलराइट, तो जैसा आप लोगों ने देखा दोस्तों वीडियो में, ये मैंने बोला था कि पहली बात तो जो मार्केट है वीक है और नीचे आना चाहिए, गलती से भी अगर गैप अप दे देता है तो फिर वो पलट के वापस नीचे की तरफ आएगा। तो ये मॉर्निंग का फॉल मैंने आप लोग को कल के वीडियो में ही बता दिया था। अच्छा, अब ये मार्केट पलटा क्यों वो भी दिखाता हूं। ऑलराइट दोस्तों, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जहां पे मैं बैंक निफ्टी के अपडेट्स देता रहता हूं। इसकी लिंक दोस्तों आप लोग को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। इसमें 11:45 को मैंने ये पोस्ट लिखी है कि B, C and D period के जो हाईज है, मतलब उसमें वीक मनी ने सेलिंग की है, these highs could be taken out later today. अगर मैं इसको 30 मिनट कर दूं दोस्तों तो ये रहा बी, ये रहा सी और ये रहा डी, ये तीनों हाई वीक थे और मैंने ये बोला था कि ये तीनों हाईज वीक हैं and they will be taken out, they could be taken out later today. और ये लास्ट की जो 15 मिनट की कैंडल है उसमें ये तीनों हाईज निपटा दिए गए। फिर उसके बाद दोस्तों 12:03 पर बारह बज के तीन मिनट पे ये जो बैंक निफ्टी ने ब्रेकडाउन दिया था तो मैंने लिखा था ये ब्रेकडाउन फेल होगा क्या, क्वेश्चन मार्क। और फिर उसके बाद ये जो बैंक निफ्टी का ब्रेकडाउन हुआ था ये कंटिन्यू नहीं हुआ, फेल हुआ। तो बारह बज के तीन मिनट पे दोस्तों इसका मतलब कि इस कैंडल में मैंने बताया था कि ये जो बैंक निफ्टी का जो ब्रेकडाउन है ये फेल होगा, और ये ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन फेलियर की मेरी जो एक्यूरेसी है महादेव की कृपा से वो 100% है। मीनिंग जितने भी मैंने ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन फेल होना फोरकास्ट किया है सारे हुए हैं। अपना मार्केट बेसिकली आज क्या किया तो मॉर्निंग में ऊपर खुला, मार्केट वीक था और फिर उसके बाद इस 925 की कैंडल में जो बायर्स हैं वो एग्जॉस्ट हुए। उसके बाद ये फेल्ड अटेम्प्ट, सॉरी इस 940 कैंडल में बायर्स एग्जॉस्ट हुए और उसके बाद मार्केट नीचे क्रैश किया। यहां पर they got met with a buyer. वो बायर कौन सा था दोस्तों? सेम बायर था जो अगर आप लोग देखो ना यहाँ पर, तो जो पर्सन इधर पे, यहाँ पे, यहाँ पे जो कंटिन्यूअसली बाय कर रहा था ना, अगर मैं एक रीजन सा बना दूँ ऐसा, तो जो बंदा यहाँ पे बाय कर रहा था ना, वही बायर आज भी यहाँ पर प्रेजेंट था। इसने यहाँ पर सारे सेलर्स को एब्जॉर्ब किया और इवेंचुअली फिर मार्केट पलट गया। सो, अब यहाँ पर अगर सेलर्स फेल हुए तो उन्होंने क्या किया, सेलर्स फेल होंगे तो किसको टेस्ट करने जाएँगे, बायर्स की स्ट्रेंथ को टेस्ट करने के लिए। तो बायर जहाँ पे लास्ट बैटल हारा था, कहाँ पर, यहाँ पर इस 940 की कैंडल में, वहाँ पे जाके उन्होंने टेस्ट किया। अब हमारे पास जो दोस्तों लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है ना, वो ये कि इधर पे कहीं तो नीचे की तरफ बायर बैठा हुआ है। कल भी बाय कर रहा था, लेट आफ्टरनून उसने बाय किया, यहां पर भी बाय किया, उसकी बाइंग अभी कंप्लीट नहीं हुई है। फिर दोस्तों हम लोग को ये पता है कि इधर पे कोई सेलर बैठा हुआ है और वो सेलर एक्चुअली वो सेलिंग यहां से कर रहा है। ये लेवल इंपॉर्टेंट क्यों है? तो दोस्तों ये एक मेरा प्रोप्राइटरी इंडिकेटर है जो इंस्ट्रूमेंट के वाइब्रेशंस पर बेस्ड है, law of vibration W D Gann की बुक है। तो उसमें इस लो के हिसाब से मार्केट कहां तक जा सकता है, वहाँ तक मार्केट गया, वहाँ से रेजिस्टेंस लेके अब यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है। मुझे कैसे पता कंसोलिडेट कर रहा है दोस्तों? बिकॉज वॉल्यूम एवरेज से कम आ रहा है। तो यहाँ पर वॉलेटिलिटी को कूल ऑफ किया जा रहा है, ठंडा किया जा रहा है और प्रॉफिट बुकिंग हो रही है। और प्रॉफिट बुकिंग जब उस हो जाएगी उसके बाद ये जो 9 फरवरी की वर्टिकल लाइन दिख रही है ना आपको, इसके आसपास, यानी या तो कल या 9 को या 10 को, इन तीन में से किसी एक दिन, 10 तो शायद सैटरडे है, हाँ, तो 8, 9 और जो भी नेक्स्ट मंडे है उसमें से यहाँ पर एक ना कोई एक ट्रेंड चेंज आना चाहिए। तो स्टार्टिंग फ्रॉम टुमारो से लेकर कल परसों और मंडे के बीच में कभी भी एक ट्रेंड चेंज हो सकता है दोस्तों, इसके लिए तैयार रहना। सिंस मार्केट ने यहां से रेजिस्टेंस ले लिया है, वाइब्रेशन लेवल पे रेजिस्टेंस लिया है, इसका मतलब मार्केट नीचे जाने के लिए तैयार है। मार्केट अगर यहां से दोस्तों नीचे जा सकता है तो मैं आपको बताता हूं कि वो कहां तक जा सकता है। तो दोस्तों मार्केट ये 43,600, 43,600 मार्क कर लीजिए आप लोग, वहाँ तक मार्केट जा सकता है। यहाँ पर पहला सपोर्ट आएगा 43,600 पे। अच्छा, अब कल का क्या सीन है? तो कल का जो सीन है, आइए लेट आफ्टरनून में ये जो मूव आया उसकी वजह से मेरे सिस्टम ने जनरेट किया कॉल साइन। तो मैंने कॉल साइड का बीटीएसटी ले रखा है, लो क्वांटिटी का ले रखा है, बिकॉज uh, मुझे समहाउ डाउट हो रहा था कि मार्केट कल गैप अप शायद ना दे, बट ठीक है, सिस्टम ने बोला तो लेना है, कंफ्यूजन है तो सिस्टम फॉलो करना है। अच्छा, अब दोस्तों यही सेम चीज market profile में कैसी दिख रही है। ऑलराइट दोस्तों, सो ये है बैंक निफ्टी का टीपीओ चार्ट। ये जो 2 फरवरी को स्पाइक आई थी ना लेट आफ्टरनून में एल पीरियड की, वहाँ से सेलिंग आ रही है। सो, 5 तारीख को मंडे को यानी कि वहाँ से सेलिंग आई, फिर उसके बाद कल भी 6 तारीख को भी आई, आज भी मंडे में, आज भी दोस्तों मॉर्निंग में मार्केट वहीं से रिजेक्ट, मतलब ऊपर खुला, रिजेक्शन लेके नीचे आ गया। अब ये दोबारा अटेम्प्ट कर रहा है तो एक बार वो स्पाइक के बेस तक जाने की कोशिश कर सकता है। तो इसलिए बस एक छोटा सा क्या कहते हैं कॉन्फिडेंस आया कि शायद मार्केट एक बार फाइनली ऊपर को और टेस्ट करके और फिर फॉल करेगा। अच्छा, फॉल करने का रीजन क्या है दोस्तों? बिकॉज स्ट्रक्चर जो है ना वो वीक है। Structure is not a balance structure, so ये स्ट्रक्चर रिपेयर होगा। सो होना क्या चाहिए, या तो मार्केट कहीं पे खुल के और ये जो भी एनॉमलीज है ना इनको रिपेयर करेगा, या फिर अगर ऊपर खुला तो खुलते ही नीचे भागेगा भागेगा। सो जो मैंने कॉल साइड का बीटीएसटी ले रखा है ना दोस्तों, उसमें मेरा प्लान यही होगा कि मार्केट अगर गैप अप देता है, जहां खुलेगा तुरंत काटूंगा। I will not wait. Generally मैं वेट करता हूं दो चार मिनट का, कल वेट नहीं करूंगा। सो, अपना जो सिनारियो है वो दोस्तों ये कि बैंक निफ्टी जो है वो थोड़ा सा वीक चल रहा है और थोड़ा सा वीक चल रहा है तो फिर यहाँ पर जो लास्ट बायर है वो टेस्ट उसका हो जाए और फिर उसके बाद market is ready to fall. और नीचे का जो लेवल है 43,600। तो since we are expecting a fall, तो यहाँ पर कल परसों में एक हाई बनना चाहिए। तो मेरी उम्मीद है कि कल ही हाई बन जाना चाहिए, और बिकॉज स्ट्रक्चर ऑलरेडी काफी वीक हो चुका है और ये एरिया टेस्ट नहीं होना चाहिए, बट अगर हो भी जाता है तो we know seller is there, और फिर उसके बाद सीधे 43,600 तक की तैयारी बन रही है, दिख रही है। तो bank Nifty is looking weak, PSU की रैली स्टॉप होने दो। और आज मार्केट एसबीआई की वजह से मतलब चढ़ गया। एसबीआई के बारे में भी ये जब 10:35 पर एसबीआई को मैंने बोला था कि 678 तक जाना चाहिए फ्राइडे के ए पीरियड तक, तो ये फ्राइडे के ए पीरियड तक जाने के लिए बोला था, बट ये आज ही आ गया। आज का हाई देख लेना 677.95 है, तो पांच पैसे से मिस हुआ है। मैंने कॉल कैरी कर रखा था, बढ़िया टारगेट पर एग्जिट किया, नाउ आई एम हैप्पी. तो बस दोस्तों ये पीएसयू की जो रैली है ना, ये जब भी जिस भी दिन थमेगी बस उसी दिन से फॉल चालू होना चाहिए। So we are in a stage that we are going to test the last buyer, और बायर के टेस्टिंग के लिए मार्केट हो सकता है लड़खड़ाते हुए थोड़ा सा ऊपर जा सकता है और उसके बाद क्रैश करके नीचे की तरफ जाने के लिए मार्केट तैयार है। Otherwise market is market, market is supreme. हम लोगों को इस व्यू, अगर ये व्यू गलत हुआ तो मार्केट कोई ना कोई रास्ता जरूर दिखाएगा। सो दैट वाज ऑल दोस्तों, और uh, कल देखते हैं बैंक निफ्टी क्या करता है, और फिर uh, आप लोगों की सेवा में मैं कल फिर हाजिर होऊंगा। और दोस्तों आप में से जो भी लोग बैंक निफ्टी के market profile and order flow के अपडेट से बेनिफिट कर सकते हैं, आप सभी लोगों का मेरे टेलीग्राम चैनल में स्वागत है, जिसके लिंक आप लोगों को दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और सेकंड चीज, मैंने रिसेंटली ही स्टॉक्स के बारे में टारगेट्स देना शुरू किया है, तो वो सारे एजुकेशनल पर्पस के लिए होते हैं। तो अगर आप लोग एफएनओ स्टॉक्स भी ट्रेड करते हैं, आपका स्वागत है एक बार फिर से मेरे टेलीग्राम चैनल में। इन दोनों बेनिफिट के लिए कल के वीडियो मिलेंगे। जय श्री राम।